सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसमें आपने देखा कि जो DYSP Traffic थे रूरल एरिया के Neeraj Padyar जी, उन्होंने जो है चालान किया था और उसके बाद जो है आपने देखा कि वहाँ पर बहुत सारे Bikers भी आए थे प्रेस क्लब में। उनमें काफ़ी जो हमारे यंगस्टर थे उनमें काफ़ी गुस्सा था और वो ये कह रहे थे कि ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर हम जम्मू से बाहर देखें तो किस तरह से वहाँ पर जो है वो व्लॉग्स बनाए जाते हैं या वहाँ पर भी जो है वो ड्राइविंग की जाती है, लेकिन इस तरह का जो है आज तक देखने को नहीं मिला। तो नीरज जी हमारे साथ, हम बात करते हैं। सर, बहुत से यंगस्टर जो हैं वो आपसे नाराज़ थे, उनका कहने का ये मतलब था कि चलिए अगर हम रैश ड्राइविंग करते हैं हमें चालान हुआ है, लेकिन जिस तरह से ये बाइक्स जो मॉडिफाई करके देते हैं या ये चलन जहाँ से शुरू हुआ है, जिस तरह से हम वीडियोज़ देखें, वो इंस्टाग्राम पे ये वीडियोज़ देखते हैं, तो उसके बाद में जम्मू में भी ये ट्रेंड शुरू हुआ है, तो आप उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ट्रेंड जो है, मैं इस चीज़ को मानता हूँ कि इस चीज़ का ट्रेंड शुरू होता है, लेकिन जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, हमारी बात जो है, खासकर ट्रैफिक पुलिस की जो बात है, हमारे लिए जो चीज़ गलत है वो इस तरह से है कि जब कोई रैश और नेग्लिजेंट ड्राइविंग करता है, पब्लिक प्लेस पे जो है वो स्टंट करता है, तो वो चीज़ जो है वो ठीक नहीं है। हमने उसी चीज़ को कवर किया। हाँ, अगर आप कोई पर्सनल वीडियोस अपनी बनाते हो किसी तरह की जो किसी को, किसी की जान जो है जोखिम में नहीं डालती है, किसी को परेशानी नहीं देती है, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है।
साथ ही साथ अगर हम देखें, अगर हम हाईवे की तरफ चले जाएं, आप देखें कि सिदरा हाईवे की तरफ जब हम जाते हैं हमें बहुत सारे Bikers मिलते हैं वहाँ पर स्टंट करते हुए। क्या अभी उनको मतलब देखा जा रहा है, अभी उनको मतलब जांच में लाया जा रहा है? इससे पहले भी वो स्टंट करते थे, तो पहले कभी किसी ने क्यों नहीं देखा?
देखिए, पहले देखने की बात नहीं है, जब हमें पता चला और जो भी हमें मिलता है, हमारा रेगुलर नाका जो है वो ट्रैफिक के नेशनल हाईवे पे भी होते हैं, सिदरा में भी होता है, नगरोटा में भी होता है, और ऑल ओवर the city में जो है वो नाके होते हैं। तो जहाँ भी ऐसे लोग देखे जाएंगे, वो आज की बात नहीं है, जब भी देखे गए हैं तो टाइम टू टाइम उन पे जो है वो कार्रवाई जो है वो की गई भी है और आगे भी की जाएगी।
तो सवाल बीच में ये भी था कि जिस तरह से बाइक्स जो चलाते हैं स्पोर्ट्स बाइक, उन्हें जो है वो मॉडिफाइड किया होता है, उसके बारे में आप थोड़ा सा बताइए कि किस तरह से कौन सी बाइक्स जो हैं वो चलने के लायक है और किस तरह की मॉडिफिकेशन जो है वो करवा सकते हैं और नहीं करवा सकते।
देखिए, मॉडिफिकेशन आप जो है वो किसी भी तरह की नहीं करवा सकते हो। जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है, आरसी होती है जो एक किसी भी गाड़ी की, चाहे वो टू व्हीलर हो, चाहे फोर व्हीलर हो, चाहे और कोई बड़ी गाड़ी हो, उसमें एक स्पेसिफिकेशन होती है कि हम किस गाड़ी को, जो कंसर्न आरटीओ है वो किस गाड़ी को पास कर रहा है, उसकी क्या स्पेसिफिकेशन है, फोर व्हीलर है, टू व्हीलर है, सीटिंग कैपेसिटी कितनी है, उस तरह से है। उसको आप बिल्कुल भी मॉडिफाई जो है वो नहीं कर सकते हो। जो आम बाइकें जैसे जो खरीदी जाती हैं, जो नॉर्मल रूटीन में जितनी भी बाइक, जितनी भी कंपनीज निकालती हैं, जो नॉर्मल बाइक्स हैं, उनको आप जो है अपने तरीके से चला सकते हैं। उनका अल्ट्रेशन करना, चाहे वो टायर्स की हो, चाहे वो साइलेंसर की हो, चाहे वो स्टीयरिंग की हो, चाहे लाइट्स की हो, वो सारा मॉडिफिकेशन में जो है वो कवर आता कवर होता है और उसको हम वायलेशन ऑफ आरसी में जो है हम जो है चलान करते हैं।
जिस तरह से अगर हम जम्मू में देखें बहुत सारे मॉडिफिकेशन सेंटर भी हैं यहाँ पर जो करके देते हैं, चाहे वो खुलेआम करके देते हैं, चाहे वो छुप के करके देते हैं, लेकिन कभी वहाँ तक पहुँचने की कोशिश हुई कि यहाँ तक पहुँचे जहाँ पर मॉडिफाइड की जाती हैं बाइक्स?
देखिए, ऐसा हमारे नोटिस में आया है कि मतलब कई जगहों पे इस तरह की मॉडिफिकेशन की जाती है, उसके ऊपर जो है कार्रवाई जो है वो की जाएगी।
चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। जिस तरह से अगर हमने देखा है कि रैश ड्राइविंग करते हुए बहुत से यंगस्टर्स हैं जो जाते हैं, चाहे वो सिटी का एरिया हो, चाहे वो विलेज का एरिया हो, उन तक कै-, कैसे पकड़ा जाएगा उन्हें? क्योंकि रोज़ ही अगर हम देखें हमारे यंगस्टर रोज़ ही इतनी तादाद में निकलते हैं घरों से बाहर।
देखिए, सबसे मैंने पहले भी मतलब इंटरव्यूज़ में उनमें बताया है, आज मैं फिर से ये चीज़ दोहरा रहा हूँ कि सबसे पहले जो प्राइम जिम्मेवारी जो है वो घर वालों की बनती है। जो घर वाले अपने बच्चों को बाइक खरीद के देते हैं, वो कम से कम उनको जो है ट्रैफिक सेंस, उनको ड्राइविंग सेंस भी सिखाए कि आप बाइक लेके जा रहे हो रोड पे तो आपने बाइक कैसे चलानी है, प्रॉपर हेलमेट पहनना है, रैश और नेग्लिजेंट ड्राइविंग जो है वो नहीं करनी है, ना अपनी जान जोखिम में डालनी है ना किसी और की जान जोखिम में डालनी है। उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो आती है, हमारी आती है और जनरल पब्लिक की आती है। हम तो जब भी देखते हैं कभी ऐसा कुछ जो रैश ड्राइविंग कर रहा है या स्टंट ड्राइविंग कर रहा है या किसी और तरह की ऐसी ड्राइविंग कर रहा है जिसकी वजह से मतलब लोग, आम लोगों को परेशानी है। आपने देखो कि लोगों ने जो है मॉडिफाइड साइलेंसर जो है वो लगवाए हुए हैं, तो कितनी ज़ोर से वो आवाज़ करते हैं, वो भी एक जनरल न्यूसेंस है, तो फिर हम उनको कवर करते हैं।
बिल्कुल। आवाज़।
उसके बाद जो है ये जिम्मेवारी जो है पब्लिक की भी है कि अगर आपके एरिया में कभी ऐसा भी कभी आपको दिखे कि कोई जो है वो इस तरह से रैश बाइक चला रहा है, रैश गाड़ी चला रहा है या कोई ज़्यादा साउंड में जो है वो मतलब चला रहा है, तो वो हमारे नोटिस में लाए, तो हम उस पर कार्रवाई जो है वो करेंगे।
बिल्कुल। तो चलिए इसके बारे में यहाँ पर बात करते हैं कि आपका क्या मैसेज रहेगा जिस तरह से यंगस्टर्स को लेकर, और एक ख़ास मेरा सवाल ये है हेलमेट्स को लेकर कि हेलमेट से क्या किसी तरह की दिक्कत है जिसमें जिस तरह से व्लॉग्स बनाते हैं आगे कैमरा जो है वो फिट किए होते हैं, उनसे किस तरह की जो है?
देखिए, पहले हेलमेट पे ही बात करेंगे।
बिल्कुल।
हेलमेट जो इंडियन स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन की हेलमेट्स आती हैं, जो रेगुलर हेलमेट्स हैं जो हम आम लोग सभी लोग पहनते हैं, वो हेलमेट पहननी चाहिए। जहाँ तक बात है कि उस पर कैमरा माउंट किया होता है, ठीक है, आप आप कहते हो कि हम उससे जो है व्यू कैप्चर करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप देखें वो एक डिस्ट्रैक्शन है।
बिल्कुल। व्यू।
जब आप बाइक पे चल रहे हैं तो आप ठीक है उसको रोड को कवर कर रहे हो, लेकिन अगर उसके आप आस पास दाएं बाएं करोगे तो कहीं ना कहीं वो डिस्ट्रैक्शन है, आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, आप प्रॉपर तरीके से ड्राइव जो है वो नहीं कर पाओगे। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए, ठीक है, अगर आप कोई व्यू कैप्चर करना चाहते हो, आपका साथी व्यू कैप्चर करे, क्योंकि वो ड्राइव तो नहीं कर रहा है, वो व्यू कैप्चर करे, आप खुद व्यू कैप्चर करने से आप डिस्ट्रैक्ट हो गए, आप अपनी जान को खतरे में डाल रहे हो और दूसरों की जान भी जो है वो खतरे में डाल रहे हो। दूसरी बात आपने कही मैसेज की बात, तो मैं यही मैसेज मैं पहले भी देता रहा हूँ और एक बार दोबारा यही मैसेज दूंगा आपके माध्यम से कि जो भी रोड पे आता है, जो भी गाड़ी चलाता है, चाहे वो टू व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, पर्टिकुलरली हम यूथ की बात करेंगे, उनको ये मैसेज है कि जब भी आप ड्राइव करें, टू व्हीलर चलाएं या फोर व्हीलर चलाएं, हेलमेट पहने, सीट बेल्ट पहने, प्रॉपर जो मोटर व्हीकल एक्ट के रूल्स हैं, नॉर्म्स हैं, उनको फॉलो करें। ट्रैफिक सेंस है एक, ड्राइविंग एक सेंस है, लेन ड्राइविंग जो है उसको फॉलो करें। अननेसेसरी जो है आप देखें वो हॉर्न ना करें और प्रेशर हॉर्न का यूज़ जो है वो बिल्कुल ना करें।
जिस तरह से अगर हम इंस्टाग्राम पे वीडियोस देखें या यूट्यूब पे वीडियोस देखें, जम्मू की बहुत सारी ऐसी वीडियोस होंगी जिनमें बाइक का नंबर भी दिखता होगा कि बच्चे जो हैं वो स्टंट कर रहे हैं, रैश ड्राइविंग कर रहे हैं। कभी ऐसा कुछ हुआ कि वीडियोस देख के उन तक पहुंचा जाए या उनको समझाया जाए या कुछ अवेयरनेस ड्राइव चलाई जाए इनके लिए?
देखिए, टाइम टू टाइम अवेयरनेस हम करते रहते हैं। आज भी जब हमने नाका लगाया था वहाँ पे हमने कुछ bikers को रोका, आज भी हमने उनको समझाया कि किस तरह से जो है बाइक चलानी है, रैश ड्राइविंग नहीं करनी है और स्टंट जो है वो नहीं परफॉर्म करने हैं। और सबसे अच्छी बात ये थी कि उन दोनों लोगों ने जो है हेलमेट पहनी हुई थी, तो लोग सीख रहे हैं। जब हम अवेयर कर रहे हैं तो लोगों जो है लोग जो है वो सीख रहे हैं इन चीज़ों को।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ Neeraj Padyar और बहुत से सवाल थे जिस तरह से आपने देखा कि यंगस्टर्स के क्या हेलमेट से कौन सी दिक्कत है, ऐसा भी जो है वो बहुत से सवाल पूछे गए थे। तो I hope आपको आपके सवालों के जो है वो जवाब मिल गए होंगे। तो ऐसी और भी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin. आशिया खान के साथ अल्लाह हाफ़िज़।